हलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में आज हम बात करेंगे भारती संबिधान के अनुच्छे देख 136 के बारे में यदि आप भारती संबिधान से रेलेटेड पिछला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर किलिक करें यहाँ से आपको भारती संबिधान का पिछला वीडियो मिल जाएगा हम बात करते हैं भारती संबिधान के अनुच्छे देख सो 136 के बारे में यह कहता है अपील के लिए उच्चुतम नियालय की विशेश इजाजत यदि कोई व्यक्ति अपील करना चाहता है और वो यदि अपील ऐसी हो जो हाई कोट उसको अनुमती ना दे छोटे नियालय उसको अनुमती ना दे वो व्यक्ति यदि डायरेक सुप्रीम कोट में जाए और सुप्रीम कोर्ट में ये लगे कि वह आपील उसकी सुईकार की जा सकती है तो ऐसा विशेश इजाज़त जो है भारती संबीदान के अनुच्छेद 136 के अंतरगत सुप्रीम को दी गई है कि वो किसी भी प्रकार की अपील को खुद सुईकार कर सकता है और खुद ऐसी इजाज़त दे सकता है कि हाँ भया आप अपील करो हम सुईकार करें तो ये विशेश इजाज़त है और विशेश इजाज़त के लिए भारती संबीदान के अनुच्छेद 136 का प्रावदान किया गया क्या लिखा हुआ इस समद्ध में इस समद्ध में लिखा है कि इस अध्याय में किसी बात के होते हुए भी कोई भी बात हो भई या इस अध्याय की उसके होते हुए भी उच्चतम नेहल है याने कि सुप्रीम कोट अपने विवेक अनुसार भारत के राज चेत्र के किसी नेहल है या आधिकरण द्वारा किसी वाद या मामले में पारित किये गए किसी निड़न, डिक्री, अउधारन, दंडा देश या आधेश की अपील के लिए विशेश इजाज़त दे सकेगा वो यह नहीं कहाएगा किसाब हमको तो कोई पावर ही नहीं, आप तो नीचे से आओ तो फिर अपील करते हुए आओ तो फिर करने देंगे आपको अपील, ऐसा नहीं डायरेक्ट सुप्रीम कोड को विशेश इजाज़त देने के लिए भी यहाँ पर भारती संबीदान के अनुस्चेद 136 में प्रावधान कर दिया गया है कि वहिए यदि कोई व्यक्ति अपील करना चाहे तो उच्चुतम नियालय याने सुप्रीम कोड की इजाज़त विशेश इजाज़त के माध्यम से भी अपील कर सकता है पॉइंट नंबर दो कहता है कि खंड एक की कोई बाब ससस्त्र बलों से संबंदित किसी विजी द्वारा या उसके अधीन गटित किसी न्यायलय द्वारा या आधीकरण द्वारा पारित किये गए या दिये गए किसी निर्णय, अवधारण, दंडा देश या आधेश पर लागू नहीं होगी यहां पर यह समझाने का प्रयास किया गया कि वहिया सुप्रीम कोड जो है विशेज इजाजत के माध्यम से भी अपिस विकार नहीं करेगी ससस्त्र बलों से संबंदित मामलों में है सास Hundredबल के का यह रह ей और है कि भारत की फौज है भारत की सैना है भारत की सैना के मतध्याँ से किसी जो है दुसमंदेश के और किसी व्यक्ति को पकड़ लिया गए और उसके बारे में जो है भारती सैना का कोई नेयाल pom懂 कर दिया दंडा तो ऐसा कोई व्यक्ति जो है सकता ऐसा तो सुप्रीम कोट करेगी भी नहीं तो ससस्त्र बलों के मामո्मない एसा कोई भी आदेश दिया जाता है तो उसके लिए विषेश इजाजत का कोई प्रावधान यहां पर नहीं है एसा यहां पर बता दिया गया कि ये वाली जो बात है वो ससस्त्र बलों के न्यायलाय पर उनके आदेश, दंडादेश या किसी भी प्रकार के निर्णाय पर लागू नहीं होगी तो आज की वीडियो में हमने अध्यान किया भारती संबिधान के अनुच्छे 136 के बारे में यदि आप भारती संबिधान से अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर किलिक करें यहाँ से आपको भारती संबिधान का अगला वीडियो भी मिलेगा CRPC, IPC और भारती संबिधान के संपुन वीडियो यहीं से आपको मिल जाएंगे तो आज की वीडियो में इतना ही, वीडियो यदि आपको पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वेल आइकोन प्रेस कर दें, ता